कृष्णा, राधे राधे। ये देखिए, हमारे पास जो चित्रपट है बांके बिहारी जी का, आज हम उन्हें वस्त्र पहनाने की कोशिश कर रहे हैं और इसमें जो जितनी सुंदर सीख है वो भी मैं आपको बताती हूँ। और अभी एक सखी ने मुझे एक कमेंट किया कि <laughs> आपको कैसे अलाउ कर दिया प्रभु ने आ, मतलब बताने के लिए। देखिए, अब मैं आपको पहले ये सब शायद ना मैं एक सबसे पहले कहूँगी कि पहले ना सारे मेरे ना वीडियोस को देखोगे तब शायद आपको पता चलेगा। आपको आपके एक एक प्रश्न का जवाब मेरे हर ब्लॉग में है। कुछ चीज़ें प्रभु ने स्वयं कही कि वो सबको पता चलनी चाहिए, ठीक है। और मैंने वही बात मतलब उनकी लीला और मैंने प्रभु की वही लीलाएँ शेयर की हैं जिसमें प्रभु ने कोई ना कोई सीख दी है। जैसे कि आज की लीला, अब वो समझना और न समझना देखिए आपके ऊपर भी जाता है। कारण क्या है कि मैंने कहा ना मैं इस समय थोड़ा व्यस्त रहती हूँ, नहीं कर पा रही हूँ। इस समय भी पता है मैं कचौड़ियाँ बना रही हूँ और फटाक से मैंने ये कमेंट पढ़ा और मैं आप उनको रिप्लाई कर रही थी, लेकिन मैंने कहा इतना बड़ा लंबा रिप्लाई मैं नहीं कर सकती हूँ। तो मैं फटाक से आई, मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, मैं ये वीडियो बना देती हूँ ताकि ये सबको पता चले कि इसमें सीख, इसमें प्रभु ने जो सीख दी है बांके बिहारी जी वाली जो चित्रपट की लीला है, उन्होंने एक बहुत ही सिंपल वे में समझाने की कोशिश की है। अगर आपकी श्रद्धा, अगर आपके भाव सच में पवित्र हैं तो चित्रपट चाहे इतना बड़ा हो, आपके पास बड़ा विग्रह ना हो, छोटे लड्डू गोपाल हो, सिर्फ आ, उनकी आंखें भी हो, मैं कहती हूँ प्लेन पेपर भी हो, और अगर आपके भाव प्रभु के लिए हैं तो वो आपके घर में विराजित हो जाएंगे, वो आपके घर में स्वयं विराजित हो जाएंगे, स्थापित हो जाएंगे, चाहे वो कुछ भी क्यों ना हो। ये सब आपके भाव पे डिपेंड करता है कि आप प्रभु को ला रहे हैं। बहुत सारे लोग परेशान हैं, हमारे पास बड़े लड्डू गोपाल नहीं है। मैं कहती हूँ इतने भी हैं ना आपके पास, तो यकीन मानिए प्रभु तो सब में उतने ही है, ठीक है। ये विग्रह से मतलब नहीं है, चित्रपट से भी देखिए उन्होंने कितनी सुंदर समझ सबको देने की कोशिश की है कि आप मुझे अगर भाव में भी याद करते ना, उन्होंने ये तक सिद्ध कर दिया है कि उनके किसी भी विग्रह को, किसी भी चित्रपट को प्राण प्रतिष्ठा की ज़रूरत नहीं है। अगर आप लड्डू गोपाल, बांके बिहारी जी, कान्हा जी, आप सिर्फ हृदय से उनको बुलाते हैं और उनके, उनको पूरे भाव के साथ आप उनको पूछते हैं, तो यकीन मानिए वो स्वयं आपके घर में आ जाएंगे। अब ये आपके ऊपर है। कितनी सुंदर सी खुश हो जाइए कि प्रभु ने बता दिया है कि वो चित्रपट में विराजमान है, वो एक प्लेन पेपर में भी विराजमान है। बस पकड़ना कैसे है आपके भाव को, आपके मन को, आपके चित्त को। आपका मन जैसे उनको पकड़ना चाहता है उसके लिए बहुत कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। आप आंख बंद करके, मैंने पहले भी कहा है, आप ब्रह्म सेवा उनसे कर सकते हैं, आप उनको ज्ञान सेवा, मन सेवा से भी अपने पास हमेशा रख सकते हैं।